नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सुखवीर आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल भीवानी हल्चा सबसे पहले के नजर आज की नूज हैरलाइन्स पर देश की ताना शाही का शाशन खत्म करने के लिए कॉंग्रेस की सरकार बनाना ज़रूरी कहा वासुदेव शर्मा ने राजपूत समाज ने बीजेपी के प्रती जताया अपना रोश पहली बार बुजर्ग और दिव्यां कर रहे घर बेठे मतदान और अब खबरे विस्तार से देश में ताना शाही का शाशन खत्म करने के लिए कांग्रेस पार्टी की सरकार बनाना ज़रूरी है डॉक्टर वासुदेव सर्मा ने अपने निवास स्थान पर कारी करताओं की मीटिंग में कहा कि 22 मई को चर्खे दादरी में आईजध होने वाली राहुल गांदी की रहली में बिवानी से अधिक से अधिक लोगों की भागेदारी सुने चित करे बैठक में राव दान सिंग की पुत्री अनुराव आप निता इंदु सर्मा ने भी राहुल गांदी की रहली को सफल बनाने की अपील की इंडिया गठबंदन नेताओं ने इंडिया गठबंदन प्रत्याशी के पक्स में अधिक से अधिक मतदान करने के लिए प्रेजित किया बैटक को संबोदित करते हुए वासुदेव शर्मा ने कहा कि भाजपा के नेता कहते हैं कि यदि उन्हें 400 पार करवा दिया गया तो वे सम्विधान बदल देंगे उन्हें कहा कि यदि भाजपा बाबा साहिब का लिखा सम्विधान बदल देती है तो फिर देश में चुनाव नहीं होंगे तता फिर भारत में रूस जैसे हालात हो जाएंगे ऐसे में देश की जनता को ताना शाही से बचाने के लिए कॉंग्रिस को जिताना आवशक है इंडिया गडबंदन प्रत्याशी के लिए आईजित होने वाली इस्रेयली में सबसे अधिक भागेदारी भीवानी से होनी चाहिए वहीं राव दानसिंग के पुत्री अनू राव आम अदमी पार्टे की प्रदेश उपादेख्स इंदु शर्मा वे निलम अगर्वाल ने कहा कि भाजपा ने अपने दस वर्षों के साशनकाल के दोरान आम जन को सिर्फ मेंगाई, बेरोजगारी, अपराज सहीत, अन्य समस्याई ही दी है जिसके चलते आम नागरिक, मूल बूट समस्याईं को तरस रही है उन्होंने दावा किया कि आम जन को भाजपा के कुशासन से मुक्ति दिलाने के लिए जरूरी है कि कॉंगरिस के प्रत्यासी को भारी महूर्वत से विज़ई बनाया जाए ताकि देश से ताना सही का साशन खत्म किया जा सके कॉंगरिस पार्ड़ी जुएन करने का तो मक्सित ने कि था कि भार्टी जनतापार्डी का नुकमा पर इस देश पर बात्मे के तिल्यारी जातपात पर धरन पर और दूसरा कारण मेरे बड़े बाईपर के दिर से मुक्ता का अगरे में बुलाना तो मुझे आदेश देना कि विवास्तों पागर स्वाइन तक तो मेरे बड़े भाई हैं मुझे में सब्ला उनकी आदेश क्या हुआ इना नहीं कर सकता था बहुत मैंने का उनस्तादी जाना आगे यहां के उमिद्वास देखिए पहले कई बार ऐसा हुआ है कि पार्टी पड़ी है कंडिडेट हराब है कंडिडेट पड़ी है पार्टी फ्राग लेकिन आज तो भगवान की दया से अबिंदर सिंग उड़ा जी की जो पार्खी नजरे नजरों के तैज जो बाईदा बाईदान सिंग जी को टिकट देखिए तो तिन्नों चीजे ठीक है नेता भी पड़ी है पार्टी पड़ी है मुझे विश्वास है कि बिवाने की जनता है में दर गए बिवाने लोकस्पा चेंतर को बिद्वार भाईदान सिंग को भारी मतों सब्सक्ता है कि इसमें को पढ़ता है अगर पहले नहीं पढ़ता तो पढ़ता है असे तो पढ़ चुक्या जो पढ़ना था लोग उन देख लिया हमारी सारी बैंड बेटिया इंचार कर रहे थे 15 लाग हमारे खाट पे माओं एक रुप्या नहीं आए इसको पढ़ना लगे सिवाए डबोस ले एक प्रेव जूट इसके जुमले अज़ एक कमाल की बात है वही एक बहुत जुम्यवार पार्टी का सिर्श ने था ये कहता है 15 लाग आएंगे और चुनाओं के बात कहता है ये तो राजनी दूमला था खराने की बात है हमारी बेहनों को हमारे बाईयों को हमारे भाईयों को जो ठग है ना अब हो ठग है काट की अंडी एक बार जड़ी को चड़ चुकी इसमें परिश दस की दस सीते अर्याना की अब की बार इंडिया गटबंधन के खाते में जा रही है यह हम पूरे निश्चित तोर पे विश्वास के साथ कहते हैं एक लहर बन चुकी है इंडिय लोगों ने कहा था 55 लेकिन जब रिजल्ट आया चालिस भी निए तो देखिए अब की बार सेम हो ही होने जा रहा है साइलेंट वोटर है और साइलेंट वोटर हमेशा सरकार के खिलाफ वोट करता है तो अब की बार इंडिया गटबंधन के नाम हरियाना की तस से दस सीटे जा रही है आम आदमी पार्टी के अंदर कोई लड़ाई नहीं मची हुए यह जो भी कुछ हो रहा है यह बीजेपी सरकार की सोची समझी शाजिस है यह आप देखिए एक तरफा जो यह वीडियो वायरल होती है उन्हें एक तरफा लेके मच चलिए जो दुबारा जो पार् इजरिवाल जी को फसाने के लिए वो उनकी शाजिस जो है वो नाकाम हो गई है बीजेपी सरकार आज कुछ भी कर सकती है कि किस तरीके से वह आपके लिए प्रभागत है आपको मैं बताना चाहूंगी कि कुछ उपलब्दियों में जो दांजिम जी की है उसमें से विशेश करके मैं लबदी बताना चाहूंगी अभी हमाले सेनी भाइगा है कि उन्होंने बोला कि शिक्षा के छेत्र में कोई भी रूची नहीं लेता तो मैं आपको बताना चाहूंगी कि हम छोटे-छोटे होते थे तो मेंदलगाट में हम पापा के साथ में बहुत टाइम स्पेंड कि अब करपाते थे तो हम मेंदलगाट से ल्ली और भी इसके मीच में बापा के साथ में टावी करते थे क्यूंकि स्पूल नहीं होते थे आज्ट मेंता नहीं टो हमें उनोंने दिली में पड़ाया उर उन conse देन्uchen ठानिया कि जब तक भीवारी मेंदलगाट शेत्र उनिवर तो मुका मिला विधाय पर्मिनी का, उनमें से एक सबसे बड़ी उपलब्दी ये है, कि हमारे शेक्र को, जो पिछड़ा शेक्र बोला जाता था, आज एव्यूकेशन के लिए हर्याना में अगर बोला जाता है, तो दिल्ली के बच्चे भी कहते हैं, कि साउथ हर्याना में कोट देखे आप अगे पढ़ाएं, ताकि हमारी आवाज, विवानी मेंदर वेटी आवाज, उसके उपर बात की जाती है, शिक्ष्या और चिकित्सा की कोई बात लिदी जाती, हमारे जो सांसर राजकुमार सैनी ने, हमारी टीम को आदेश दिया है, इंडिया गटमंदन का कोई भी वेक्टी कहीं पर भी चुनाव लड़ता है, हम उनका सयोग करना है, और मारे बाल बता दूँ, हमारी बीच मेरी छोटी बेहन, इंदू सर्मा, नीदम अगरवाल जी, और तमाम लोग, वोशप्ता है में छोटे-बोटे काम करता हूँ, मेरा को क्यों एक ही कहना है, एक देश, देश सविधान से चलता है, और इस देश में सविधान के अंदर हर वेक्टी का उपनी बात रखने काथ है, वो भाई जो असूलों के उपर चलते हैं, जिनके जहरे में कम पुश्तरहत आती है, लेकिन वो बहुत प्लैनिक के साथ चलते हैं, मैं रेख रही हूँ इतना बड़ी फंशन हुए है, वो अपने काम में व्यत्त रहें, वो गाउं जाने में ज़्यादा उसुपता दिखा रहे थी, जिमें वहां जाके जितनी ज़्यादा बोटेल गठी कर सको, मैं उनका धिल से आज़त करती हूँ, कहीं कहीं जल दिखता हो, हर कोई जाती धर् दिवारों पर लिखता हो, समझ नहीं पाती में कैसे, राम लिखू, रह्मान लिखू, हर भारत बाती ये जिल में कैसे हिंदोस्तान लिखू ये आज दिन आया है कि राव कानती जैसा, एक लियोग्य करमत हमारी बीच से उठे हुए वीर शिरोमनी महराना परताप युवा सेना दवारा राजपूद धर्मशाला में लोकसभा चुनाओं को लेकर एक बैठक कायजन किया गया बैठक में उत्रपरदेश से पहुँचे ठाकुर पूरण सिंग, विनोध, राना, इत्यादी ने भाजपा पर राजपूद समाज की अंदेखी करने के आरूप लगाए वहीं बैठक में उपरस्ते निखले इस तमर वे करमबीर तिगडाना ने कहा कि लोकसभा चुनाओं में वे केवल उसी प्रत्यासी को अपना वोट देंगे जो भाजपा प्रत्यासी को हराने में सक्षम होगा राजपूद धर्मशाला में राजपूद समाज के युवाओं ने एक विशेस बैठक कायोजन कर बीजेपी के प्रती अपना रूस जताया इस बैठक में एकतरित हुए युवाओं को संबोधित करते हुए कहा गया कि बीजेपी ने उनके समाज की कभी भी सुद नहीं ली है केवल चुनाओं के वक्त ही उनने राजपूद समाज याद आता है समाज के हित में बीजेपी ने पिछले 10 साल से कोई कारियन नहीं किया है इसलिए वे इस बार वोट उसी को देंगे जो बीजेपी को हराने का काम करेगा आज जो कारेकरम हो रहा है ये कारेकरम का मुख्छे उर्शे ही है पहरु कि प्छले साथ आजसाल से जब से बीजेपी रिखा सत्ता में आई है इस बीजेपी स्रगास को अपने स्थिचकर बड़ा किया है उस बार अपमान किया सबसे पहले जो अपमान किया उन्होंने हमारी मतापत होती फिल्म मनी जब पूरे राजबू समाज ने पूरे देश के अंदर आंदोलन किया और कि यह क्या सिसाथ चेर्चाड है पूरे समाज का विरोध होने के बावजूद भी विजय पीजरिगार ने उस फिल्म पूबंद कि अपमान हुआ उसके बाद अगर बात करें तो सम्राट महेर भोज शती समाज से दे लेकिन ने दूसरे समाज द्वाना उससे अपना पताने पर उसका विरोध होने पर गुजरिग समाज ने उसकी अर्ज़गम उर्दिया लगवाई लेकिन बिजय पीसरगार ने खाली द समाजी पूज लेगा लेकिन यह दूसरे समाज की लोग उसमें गुजरिगते हैं और विजय पी सरगार उनको बढ़ावज रड़ा कारे करती है जब यम्रानेगर में जब यूपी के अंदर के अंदर समाज में इसका विरोध किया और शर्ट पर उत्रा तो इन्होंने हमार कि उट नहीं देंगे उसके बाद तुम तुनाओं के समेंबे केंद्रिय पंद्री पुस्ट अरुपाला में बड़े दुख के साथ कहना पड़ रहा है जब रूस और युद हुआ तो युक्रेन का राजदूत कहता है कि हम ऐसे लड़ रहे हैं जैसे राजबूत मुगलों के साथ लड़ रहे थे एकता कपूर जाती है युक्रेन वहां का एक साधा अरसेन कि यह कहता है वी आर नोट बोन चत्रिया वहीं हम चत्रिय पैदा नहीं है इसलिए डर लगता है पूरी दुनिया यह जानती है कि चत्रिय समाज हमेशा से अपनी धरम संस्कृति इतियास औ सब्सक्राइब करते हैं कि राजबूत है यह बेटियों अरिस्ता करते थे और यह कभी नहीं लड़ते थे जबकि इतियास गवाह है राजबूत को सदा अपने सयोगे बढ़ चड़कर नरती रहती है आज का जो कारिकम है गुजरात के अंदर जो संकलन समीति है उन्होंने मिरोब किया पुर्षो तमरुपाला का मैं आज यह बताना चाहता हूं बिवानी और बिवानी के आसपास के लाक्ये के सभी राजबूत साथी खटे हुए हैं और ठाकुर्पूर्ण सिंग के अध्यक्स्ता में आज सफ़त ग्रैन की है कि जो बीजेपी को और आएगा हम उस बीजेपी के नेता जब पदमाती फिलम को लेकर गुड़गाओं के अंदर राजबूत समाज के बच्चों पर मुकत में दर्श किये गए थे बीजेपी के नेताओं से राजबूत समाज के लोग मिले अन्य समाजों के मुकत में वापिस ले ले गए राजबूत समाज की और हरबीर सिंग के माग दर्शन में 85 वर्ष से अधिक आई वर्गवच चालिस पतिसे से अधिक दिव्यांगता वाले मद्दाताओं ने सुतंतर भारत में पहली बार अपने घर पर रहकर अपने मत का प्रियोग किया चुनाव आयोग की अनुठी पहल की बुजर्गों ने ख ग्रूप किया जा रहा है इसी कड़ी में आयोग ने लोकतंतर के महापर में प्रतेक वर्ग के मतदान को सुनिश्चित करने के लिए व्यापक प्रबंद किये हैं लोकसभा चुनाव के लिए 25 मई को आम मतदान होने से पहले जिले के विशेस मतदाताओं के लिए वोटिंग दालने का विकल्ब चुना है मतदान की प्रक्रिया को गोपनिया रखा जाएगा इसकी जानकारी सभी उमिदवारों को भी दी जाएगी कोई भी उमिदवार स्वेम या अपना चुनाव एजेंट भीज़ कर इस मतदान प्रक्रिया को दूर से देख सकता है इस कारिया के लि एटी नाइन इयर्ज ओल्ड है और क्योंकि वो बुजुर्ग बहुत जादा है तो वहां पर बूत पर नहीं जा सकती इसलिए चुनावायोग ने यह जो कारे किया है यह बहुत ही प्रशंसनी यह है और वो घर आकर उनका वो डलवाकर लेकर गए हैं तो मैं चुनावायोग का भी और जो भी करमचारी ओन ड्यूटी थे उनका धन्यवाद करती हूं कि उन्होंने मेरी मदर इनलोग को अपने अधिकार का पूरा-पूरा मतलब करने का इस्तमाल करने का उनको मौका दिया क्योंकि इस कारे से क्या है कि जो बुजूर्ग लोग हैं वो भी मतदान करने का उनको पूरा-पूरा मौका मिलेगा क्योंकि बुजूर्गोंने के नाते कई बारी वो बूत पर नहीं जा पाते तो उससे क्या होता है कि उप्रतिशक्ता जो होती है वोट परसंटेज कम हो जाता है तो चुनावा योग का ये बहुती सरानिय कदम है इससे उनको अपने अधिकार का पूरा पूरा इस्तमाल करने का मोका मिले उनके गर पर बहुत दलवाने अकारिय करया है इसमें आम समाज में पूरा सरानिय का कारिया सरकार के परति जा रहा है और एक बहुत अच्छी मुहिम सरकार द्वारा चलाई गी है हम भी इस मुहिम के परती अच्छे बाव अपने परकट करते हैं और सरकार ने बहुत ही अच्छा कारिये किया है जिन लोगों के हमने फिचाशी साल से उन्हों से ज्यादा या लीकाप्ट है या बलाइंडमेन है उन्होंने सभी ने इस परकरिया को सराया गया है यह चुनाव आयों पड़े दनेवाद के पातर है और सरकार भी दनेवाद के पातर है जो यह गुजरुक के आदमें जिन से ब्याइंडिकास का चलया नहीं जाता है या पिचाशी साल से उपर के गुजरुक है आप मानेगे चलो निगे तकरीमन बहुत जल नहीं पाते है इसलिए चुना करने का सरकार जेनेवे दिन करते अच्सी परतरिया चलाई और आके वी चलाते हैं ताकि यह 25 तारी ने जो बोटिंग होगी उससे पहले पहले यह बोट जलवाने के लिए हमारे को बोले गाया चुना आयोग द्वारा ताकि यह हम जमाक्राइं समय पर च्यारतर की जो काउं अब एक खबर चलते चलते लोगसभा चुनाओ के लिए केवल 6 दिन रह गए हैं सभी प्रत्यासियों ने चुनाओ परचार में अपनी पूरी ताकत जोग रखी है परचार अभियान सुबस साथ बजे से प्रारम होता है और देर रात दो बजे तक चलता है भाजपा और कां नर्स प्रत्यासी रावदान सिंग्स के चुनाओ परचार में उसका बेटा पहले ही चुनाओ परचार में लगा हुआ है अब उनकी धरम पतनी रैज़नंगाँ जाकर वोट की अपील कर रही है वहीं भाजपा प्रत्यासी रेडमविर सिंग्स के धरम पतनी मंजू देवी और बेटा मोहित सोधरी चुनाव परचार में जुटे हुए हैं इस चुनाव में भाजपा के बीच और कांगेश के बीच सीधा मुकाबला है अब फिर से एक नजर आज की न्यूज है रिलाइन्स पर देश की ताना शाही का शाशन खत्म करने के लिए कॉंग्रेस की सरकार बनाना ज़रूरी कहा वासुदेव शर्माने राजपूर समाज ने बीजेपी के प्रती जताया अपना रोश पहली बार बुजर्ग और दिव्यां कर रहे घर बेठे मतदान अब मुझी दीजी जाज़ा देखते रही है आपका अपना चैनल भिवानी हल चल अब मुझी जाज़ा देखते रहे आपका अपना चैनल भिवानी हल चैनल